दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपकी एज अठारह प्लस हो चुकी है और आपका वोटर आईडी कार्ड बन चुका है। तो दोस्तों इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से एक ई वोटर Certificate इशू किया जा रहा है, जो कि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ये वोटर आईडी कार्ड का जो ई Certificate है उसे किस प्रकार से आपको बनाना है, किस प्रकार से आपको इस Certificate को ऑनलाइन डाउनलोड करना है, सारा कुछ इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच करते रहें। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता दूं कि इस प्रक्रिया को आप मोबाइल पर भी यूज कर सकते हैं और लैपटॉप पर भी यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या मोबाइल स्क्रीन पर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। उस ब्राउजर में आपको C E O Delhi dot G O dot in search कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आप इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ई Certificate बनाने के लिए सिंपल से नीचे स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पर टेक ए वोटर्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर अपने नाम के पहले का टाइटल सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपना नाम कंप्लीट फिल कर देना है। यहाँ पर आपको ये कैप्चर इसमें फिल कर देना है और सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेनी है, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश। उसके बाद में आपको मतदाता शपथ, यानी कि यहाँ पर आपको एक शपथ लेनी है जो कि आपको दिख रही होगी। आपको यहाँ पर पूरी शपथ को पढ़ लेना है, यानी कि रीड कर लेना है। आप जब इस पूरी शपथ को रीड कर लें तो यहाँ पर आपको मैंने प्रतिज्ञा ली वाले ऑप्शन पर आपको टिक लगा देना है। उसके बाद में आपके सामने एक सबमिट का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। सबमिट करते ही आपका जो ई मतदाता शपथ का प्रमाण पत्र है वो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है चलो वोटर बने हम। यहाँ पर आपका जो लिखा हुआ है, जो आप शपथ आपने ली थी वो यहाँ थोड़ी बहुत यहाँ पर मेंशन की गई हुई है। जिस डेट में आपने इसको शपथ ली है और Certificate इशू किया है उस डेट को यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आपकी डेट पड़ी हुई होगी। यहाँ पर देख सकते हैं डॉक्टर रणबीर सिंह जो कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी दिल्ली के हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं उनके सिग्नेचर भी यहाँ पर मौजूद हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने एक डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। आप सिंपल से इस पर क्लिक करेंगे तो आपका जो Certificate है वो यहाँ पर डाउनलोड होकर आ जाएगा। सिंपल से इसको आपको प्रिंट कर लेना है और आप अपनी शॉप या कहीं पे भी आप इसको लगा सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया कि किस प्रकार आप ई मतदाता का शपथ पत्र यानी कि प्रमाण पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, उसे ऑनलाइन कर सकते हैं Certificate को। I hope video आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। अगर कोई डाउट या कंफ्यूजन हो या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें।